तो दोस्तों, आलू की एक बहुत ही चटपटी रेसिपी लेके आई हूँ, बहुत ही टेस्टी लगती है। तो चलिए देर किस बात की बनाते हैं। नमस्कार दोस्तों, mamtakirasoi में आपका स्वागत है। मैं ममता दुबे आज बनाने जा रही हूँ बहुत ही चटपटा fry Aalu recipe. और दोस्तों, ये jeera Aalu नहीं है, बहुत ही टेस्टी मसालेदार आलू है और इसे बनाना बहुत ही इजी है। जरूर बनाइएगा, रेसिपी को पूरा देखिएगा और पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें। यहाँ पे देखिए, इसे बनाने के लिए मैंने लिया है उबला हुआ आलू और इस आलू को मैंने सुबह ही उबाल दिया था। दो घंटे तक इसी तरीके से छोड़ दिया था ताकि ये पूरी तरीके से ठंडा हो जाए। उसके बाद छील लिया है मैंने और देखिए इस तरीके से कटिंग करेंगे इसकी, यानी कट कर देंगे और थोड़ा बड़ा-बड़ा कट करिएगा, यानी जो पीस हैं वो मोटे-मोटे रखिएगा। और जब आप आलू को उबालने के बाद तुरंत इस सब्जी को बनाएंगे ना तो सारा आलू आपस में मिक्स हो जाएगा, इसलिए आलू को पहले उबाल दीजिएगा ताकि आलू पूरी तरीके से ठंडा हो चुका हो। यहाँ पे देखिए आलूओं को कट कर लिया है और इसे अलग प्लेट में ट्रांसफर कर लिया है। अब लेंगे कढ़ाई, रखेंगे गैस पे और इस पे डालेंगे तेल। तो यहाँ पे मैंने सरसों का तेल यूज किया है। मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि आप इस सब्जी के लिए सरसों का तेल ही लीजिएगा, नहीं तो और भी तेल जो भी आप खाते हैं ले सकते हैं। तेल में हमने थोड़ा सा जीरा, थोड़ा सा राई और थोड़ी सी हींग डाली है। जब ये अच्छे से पकने लगे यानी तड़का तैयार हो जाए तो आगे का काम करेंगे। अब डाल देते हैं मसाले। तो मैं यहाँ पे एक से डेढ़ चम्मच के करीब छोटे चम्मच से कश्मीरी लाल मिर्च डाल रही हूँ। हल्दी पाउडर बहुत थोड़ा सा डाला है, दो पिंच के करीब। आप चाहें तो हल्दी पाउडर को स्किप भी कर सकते हैं। यहाँ पे साबुत धनिया जिसे मैंने दरदरा इमाम दस्ते में कूट लिया था उसे डाल दिया है। बहुत ही अच्छा फ्लेवर और टेस्ट आता है, जरूर डालिएगा। और थोड़ा सा डालेंगे गरम मसाला। गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो पे रखेंगे। और अब मैंने यहाँ पे लिया है लहसुन, हरी धनिया, अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट जिसे हमने डाल दिया है। बहुत ही चटपटा स्वादिष्ट बनता है इससे। इस मसाले को मिस बिल्कुल मत करिएगा। इसे डालने के बाद हम डालेंगे एक चम्मच भर के छोटे चम्मच से अमचूर पाउडर और थोड़ा सा नमक डाल देंगे। अब सारी चीजों को अच्छे से इस तरीके से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए मसाले जले ना, इसके लिए दो से तीन चम्मच पानी डाल दीजिएगा। और अब मसालों को थोड़ी देर तक मीडियम फ्लेम पे पका लेंगे। ये देखिए अब मसालों से तेल बिल्कुल अलग होने लगा है, आप वीडियो में देख रहे हैं। तो अब हम इन कटे हुए आलूओं को डाल देंगे और इसे डालने के बाद लो फ्लेम पे एक से दो मिनट तक इसी तरीके से अच्छे से मिक्स करके पकाएंगे ताकि जो आलू है ना उस पे मसाले अच्छे से कोट हो जाएं। और आप देख पा रहे होंगे जो मसाले हैं ना बहुत अच्छे से आलूओं पे कोट हो रहे हैं। और ये देखिए हमने अच्छे से इसे चला के फ्राई कर लिया है और आलू बिल्कुल परफेक्ट एकदम तैयार हो गए हैं, क्योंकि आलू और मसाले सारे पहले से ही भुने हुए थे, बस हल्का सा इसे भून लेना था। अब डालेंगे हरा धनिया ऊपर से और हरा धनिया डालने के बाद हम कर देते हैं गैस की फ्लेम को बंद। और ये देखिए लाजवाब सा कलर आया है और खाने में तो टेस्टी बना ही है। आप इसे पूड़ी से खाएं, पराठे से खाएं, दाल चावल के साथ खाएं, या फिर आप ना इस आलूओं को जब बनाएंगे तो रूखे ही खा जाएंगे। मेरी ये रेसिपी कैसी लगी जरूर बताइएगा और रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।